नमस्कार प्रवास अक्षिन वाले हिस्सों में ताजा बर्फवारी के चलते पायटकों के छेहरे खेल उठे हैं पिछले 49 घंटों में घाटी के उचाई वाले इलाकों में जहां भारी बर्फवारी की खबरे मिली हैं वही रविवार से बारिश की मार झेल रहे शेनगर शहर में भी मध्यम बर्फवारी देखी गई हम आपको बतादें कि गुलमर्ग, सोनमर्ग, शोपियां, गुरेज, माचिल और कश्मीर घाटी के अन्य पहाडी इलाकों में भारी बर्फवारी की खबर है बर्फवारी के साथ तेज हवाई भी चल रही हैं जिससे घाटी में कई घरों को नुकसान पहुंचने की रिपोर्टे हैं रिपोर्टें के मुताबिक बारामुला जिले में स्किंग रिजॉर्ड कुलमार्ग, जो आज से चौथे खेलो इंडिया शीत का लिन खेलों की मेजबानी करने वाला है, वहां लगबग ठाई फीट ताजा बर्फवारी होई है बर्फवारी का आनन्द लेते हुए कई पैटकों ने प्रफवासाक्षी से बात की और इस तोरान अपनी खोशी का इजहार किया जो मेरा experience है, कोई डर नहीं है, कुछ भी नहीं है, as a person, जो मैं लोगों से मिला हूँ, इससे जाद आच्छे लोग नहीं है तो everybody can come and enjoy the snow and this is a, this is the real, real thing जाना तो नहीं सूच रहा है, बट यह ऐसा लग रहा है कि यह जो सौंग नहीं सा बहारो फूल वर्साओ, बहारो स्नो वर्साओ सुगर से, यहां पर हमको बहुत मज़ाया है, यहां का नजरा, वो के पूठवी का सवर्ग है, यह बहुत अच्छा लग रहा है हम गुजर से आए है, और यहां के नजरा कुद्रे की दस्से बहुत अच्छा है, और यह जन्नत है, जन्नत, यह धर्ती का स्वर्ग है, यह कस्मीर, अल्ला, खुदा, भगवान, सब कुछ यहीं पर है, पूरी पूरी के पूरी सिक्कत इसके उपर बरसाई हुए, बहुत सा सबाए है, बहुत सारा, फैसे बहुत सा हुए ऑख पहली बार जोई है, बहुत सुंदर शेवर्ख मुझे यहां का नजरा बहुत अच्छा लगत, तव मना थी यहां का बधकि क्योंै को लाइव बहुत तमनना फिक पूरी होई है, तो इससा पहले इसब्सीन सारी। पहले जो सुचा था उससे तो काफी बोड़ा फरक है और अच्छा लगा बहुत शेफ साइट है और मैं तो कहता है हो लोगों को पाना चाहिए और इंज्यो करना चाहिए देखना चाहिए गुटरजी ने जला तो कि नहीं हैं झाम चाहिए पाहिए करस्ग होन है कि पिलकुल आप देख सकते हैं मैं आपको बता दूँक embraced अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके